Hello guys, welcome to the Masala Stories. इस RAKSHABANDHAN पर अपने भाइयों को अपने हाथ से बनी मिठाई खिलाइए। तो चलिए बनाते हैं। उसके लिए मैंने एक पैकेट marie_gold बिस्किट लिया है और अब हम उसको एक जार में डालकर अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो इसी तरह से मैंने सारे बिस्किट तोड़कर उसको जार में ग्राइंड कर लिया है। और अब हम उसमें आधा कटोरी पिसी हुई चीनी डाली है मैंने, जिसमें दोनों अच्छे से मिक्स हो जाएं। आप चाहें तो नॉर्मल चीनी भी ले सकते हैं, उसे ग्राइंड ग्राइंडर में डाल के पीस लें। अब इसमें दो चम्मच मलाई डालेंगे और साथ ही साथ इसमें आधा चम्मच इलायची पाउडर और दो बड़े चम्मच घी ऐड करेंगे और अच्छे से ये पूरे मिक्सचर को अच्छे से मिला लें, जिसमें हमारी मिठाई बिल्कुल बाज़ार जैसी टेक्सचर में आ जाएगी और बहुत ही सॉफ्ट डो बनके तैयार होगा। अब हम इस डो को दूध से, फुल फैट क्रीम दूध लिया है मैंने, और थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर उसे अच्छे से सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, एक बार आप इस तरह से मिठाई बनाकर देखिए, आपको बहुत ही पसंद आएगी। और अब ये डो तैयार है और इसको दो भागों में डिवाइड कर लिया है। देखिए, एक कप दूध भी नहीं लगा है। और अब एक डो में हम दो चम्मच हर्शी सिरप, चॉकलेट सिरप जो आता है उसको डालेंगे और एक चम्मच कोको पाउडर इसमें ऐड करेंगे। अगर आपके पास हर्शी सिरप नहीं है तो कोई बात नहीं, आप दो चम्मच कोको पाउडर डालकर इससे भी बहुत ही अच्छी मिठाई बना सकते हैं। तो अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लें। और अब हम एक शीट लेंगे, प्लास्टिक शीट, और उसमें डो को जो हमने पहले दो डिवाइड किए थे ना डो, उसमें से जो बड़ा वाला डो है उसको रख कर अच्छे से ऊपर से पॉलीपैक लगा के इसको अच्छे से बेल लेंगे बराबर, चारों तरफ से एक सा हो जाए। तो पॉलीथीन ऊपर से रहेगी तो आसानी से ये बिल जाता है और कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब ये बेलने के बाद अब एक बार देख लेते हैं आप, अभी थोड़ा-थोड़ा कहीं मोटा लग रहा है तो एक बेलन और लगा देती हूँ इस पर। और अब हमारी ये तैयार है। अब दूसरा डो जो चॉकलेट वाला है उसमें मैंने कुछ काजू, बादाम और नारियल बुरादा को बारीक-बारीक कट कर लिया है और उस डो में अच्छे से मिला लेंगे। ये हमारी फिलिंग हो जाएगी तो बहुत ही टेस्टी टेक्सचर का मिठाई तैयार होगी। तो इसी तरीके से पूरे डो में अच्छे से बादाम, काजू और नारियल बुरादा मिक्स कर लिया है। और अब हम इसको रोल कर लेंगे और एक पतला सा सिलेंडर शेप का रोल तैयार कर लेंगे। और ये जो बड़ा वाला हमने बेला है ना, उस पर ये रोल रख कर और शीट को घुमाते हुए रोल करते जाएंगे और हल्का सा प्रेस करते रहेंगे। इस तरीके से आपका जो रोल बनेगा वो टाइट रहेगा और बिल्कुल स्मूथ बनेगा। और एक्स्ट्रा जो है उसको हम कट कर देते हैं और उसको दूसरी तरफ से रोल करेंगे और इसी तरीके से पूरा रोल तैयार हो जाता है। और अब बचा हुआ बादाम काजू का जो पाउडर है ना, उसको हम इसके ऊपर डालते हुए शीट को फोल्ड करते जाएंगे और जिससे ये रोल में अच्छे से पूरे में लग जाएगा और वो चिपक जाएगा। अब शीट को पैक करके एक घंटे के लिए आप इसे फ्रिज में रख दीजिए। फ्रीजर में नहीं गाइस, फ्रिज में रखना है सेट होने के लिए। तो एक घंटे बाद देखती हूँ, तो एक घंटा हो गया है। अब मैं चेक कर लेती हूँ। इसके किनारे के पीस को दोनों तरफ से कट कर लें, जिससे हमारा रोल बिल्कुल एक सा होगा। और अब हम इसको बराबर बराबर पीस में कट कर लेते हैं। त्यौहार के समय पे बहुत ही मिलावटी मिठाइयाँ बाज़ार में मिलती हैं, तो फ्रेंड्स आप एक बार इसी तरीके से मिठाई बनाइए और अगर आप इसको मिठाई के डिब्बे में रख देते हैं तो आपके भाई भी नहीं पहचान पाएंगे कि ये मिठाई आपने खुद बनाई है। तो इसी तरीके से पूरी मिठाई बनाने के बाद देखिए आप कितनी सुंदर लग रही है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.